शुरुआत जो करने वाले हैं, आज हम शुरुआत करेंगे प्राचीन इतिहास, ठीक है। प्राचीन इतिहास के बारे में आज हम पढ़ेंगे, ठीक है। इसमें जो भी हम आपको कराएंगे, जो आपके ये क्वेश्चन हैं पिछली परीक्षाओं में पूछे हुए ही प्रश्न है, ठीक है। UPSSSC की चाहे आपका VDO का एग्जाम हो या किसी का भी एग्जाम हो, उसमें ये आपके सभी आए हुए क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसी आधार पर अगले एग्जाम के भी क्वेश्चन अधिकतर बनते हैं, ठीक है। तो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन हो सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो को बिल्कुल छोड़ के ना जाएं, ठीक है, क्योंकि आपके ये महत्वपूर्ण क्लास है, ठीक है। जो आपका रिवीजन है हम बहुत जल्दी इसको करा रहे हैं, ठीक है। तो चलिए आपका समय न लेते हुए शुरुआत करते हैं। प्राचीन इतिहास, देखिए सिंधु घाटी सभ्यता पहला आता है हमारा, सिंधु घाटी सभ्यता। सिंधु किस युग में तांबे की पहली बार उपयोग किया गया, मतलब किस युग में पहली बार तांबे का उपयोग किया गया था, तो ये किया गया था आपका ताम्रपाषाण युग में, ठीक है। ताम्रपाषाण युग जो है किसके बाद हुआ था, नवपाषाण युग के बाद शुरू होता है, ठीक है। इससे पहले क्या आया था आपका, नवपाषाण युग के बाद क्या आता है आपका ताम्रपाषाण, ठीक है। सबसे पहले क्या आया था आपका नवपाषाण, उसके बाद क्या हुआ ताम्रपाषाण, ठीक है। और इसकी बात करें तो ये 2000 ईसा पूर्व से 15 ईसा पूर्व के आसपास कांस्य युग भी इसको माना जाता है, ठीक है। इसको क्या माना जाता है, कांस्य युग भी इसको माना जाता है, ठीक है। इस काल में मनुष्य ने क्या करा था, पत्थर के औजार के साथ साथ तांबे के औजार भी उपयोग में लाया था, ठीक है। इसमें क्या था, पत्थर के औजार के साथ साथ क्या थे, तांबे के औजार भी उसने यूज किए थे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आया हुआ है आपका UPSSSC PET का 2016 में, वो 2022 में, ठीक है। हड़प्पा के बंदरगाह का नाम लिखिए, ठीक है। हड़प्पा के बंदरगाह का नाम क्या है, तो हड़प्पा के बंदरगाह का नाम है लोथल। क्या है, लोथल, ठीक है। लोथल हड़प्पा कालीन बंदरगाह स्थल है। लोथल क्या था, हड़प्पा कालीन स्थल बंदरगाह था। और ये क्या है, भारत के गुजरात राज्य में। कहाँ पर है ये, गुजरात राज्य में, ठीक है। इसकी खोज किसने करी थी, सन मतलब सन उन्नीस सौ पचपन साठ में रंगनाथ राव द्वारा करी गई थी, ठीक है। किसकी, लोथल की खोज। देखिए लोथल की जो खोज करी थी वो किसने करी थी, तो ये करी थी रंगनाथ राव द्वारा, ठीक है। कब करी गई थी, 1955-60 में, ठीक है। और ये कहाँ पर है, गुजरात राज्य में भोगवा नदी के तट पर है, ठीक है। लोथल को मिनी हड़प्पा के नाम से भी जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है लोथल को, मिनी हड़प्पा के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। लोथल के पूर्वी भाग में 230 मीटर लंबा, 35 मीटर चौड़ा, 38 मीटर गहरा क्या है, गोदीवाड़ा बंदरगाह के साक्ष्य मिले, ठीक है।
चलिए आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। हड़प्पा सभ्यता के दौरान डांसिंग गर्ल नृत्य की कांस्य प्रतिमा बनाने के लिए तकनीक का इस्तेमाल किया गया था, ठीक है। तो कौन सी तकनीक का इस्तेमाल किया गया था? मोम लोपी ढलाई, मतलब क्या किया गया था इसमें? मोम लोपी ढलाई का उपयोग, ठीक है। हड़प्पा सभ्यता के दौरान डांसिंग गर्ल नृत्य का कास्टिंग तकनीक का प्रयोग किया गया था, ठीक है। यह प्रसिद्ध मूर्ति मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई थी, ठीक है। कहाँ से प्राप्त हुई थी? मोहनजोदड़ो से, ठीक है। ये कहाँ से प्राप्त हुई थी? मोहनजोदड़ो से, ठीक है। हड़प्पा सभ्यता जो थी विश्व की जो है सबसे प्राचीन सभ्यता है, मतलब क्या है ये? विश्व की प्राचीन सभ्यता है। कौन सी आपकी? हड़प्पा सभ्यता, ठीक है। और ये कैसी सभ्यता थी? ये नगरीय सभ्यता थी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आता है आपका। अगला क्वेश्चन है, छठी पांचवी शताब्दी ईसा पूर्व में तुर्की के लोगों ने तुर्की के लोगों ने सिंध के पूर्व में लोगों द्वारा इस्तेमाल की जाने वाली भाषा को कहा जाता था, ठीक है। तो क्या कहा जाता उसको? हिंदी भी कहा जाता है। देखिए पांचवी छठी शताब्दी ईसा पूर्व मतलब तो क्या कहा जाता? हिंद भी कहा जाता, ठीक है। और छठी पांचवी की बात करें तो इसमें क्या था? सिंधु नदी के पूर्व क्षेत्र में, यानी कि सिंधु नदी के जो पूर्व क्षेत्र में थे वहां पर लोगों द्वारा कौन सी भाषा प्रयोग की जाती थी? तो वहां पर मतलब इसका कहने का यह है अधिकतर वहां पर क्या थे? हिंदू थे, मतलब अधिकतर क्या थे? फारसी शब्द में हिंदू का प्रयोग किया गया, ठीक है। हिंदू उनको भूमि मतलब हिंदुस्तान, और हिंदुस्तान को क्या कहा गया उन्होंने? हिंद भी कहा है, ठीक है। चलिए अगला, हड़प्पा संस्कृति की मोहर और टेराकोटा कला निम्नलिखित में से किस जानवर को दर्शाया गया, ठीक है। तो किसमें दर्शाया गया? इसमें गाय को दर्शाया गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, हड़प्पा काल इनमें से कौन सा नगर तीन भागों में विभाजित है, ठीक है। तो कौन सा नगर विभाजित है इसमें? धोलावीरा, ठीक है। कौन सा विभाजित था? धोलावीरा। धोलावीरा कहाँ है आपका? गुजरात के कच्छ में। कहाँ है? गुजरात के कच्छ में, ठीक है, कच्छ के रण में, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्नलिखित में से कौन सा सिंधु घाटी की सभ्यता से स्थल नहीं है, ठीक है। तो कौन सा नहीं है? पाटलिपुत्र, ठीक है। कालीबंगा भी हड़प्पा किससे है? रोपड़ भी और लोथल भी। क्या है इसमें? पाटलिपुत्र उससे संबंधित नहीं है, ठीक है। पाटलिपुत्र क्या था? मौर्य की राजधानी थी। क्या है? मौर्य की राजधानी थी, ठीक है।
अगला क्वेश्चन, मोहनजोदाड़ो शब्द का अर्थ क्या है? मोहनजोदाड़ो शब्द का अर्थ है माउंट ऑफ द डेड, यानी कि मृतकों का टीला, ठीक है। इसका अर्थ क्या है? मृतकों का टीला। अगला क्वेश्चन आता है हमारा, सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में इनमें से कौन सा कथन सत्य है? ठीक है, तो सिंधु घाटी के बारे में जो इनमें से कथन कौन सा सत्य है, तो ये क्या थे? सिंधु के लोग कपास का उत्पादन करने वाले पहले थे, ठीक है। ये आपका ग्राम विकास अधिकारी तेईस बारह दो हज़ार जो अट्ठारह परीक्षा हुई थी उसमें आया हुआ प्रश्न है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका, हड़प्पा सभ्यता के एक हिस्से लोथल की खुदाई की खोज किसने करी थी? ठीक है, तो ये किसने करी थी आपकी? दयाराम। देखिए, तो ये किसने करी थी? एक हिस्से की बात कर रहे हैं, ठीक है, तो ये किसने करी थी आपकी? एस आर राव ने। किसने करी थी? एस आर राव ने, ठीक है। देखिए लोथल जो है सैंधव सभ्यता का क्या है? प्रमुख स्थल है, ठीक है। लोथल का है आपका अहमदाबाद गुजरात जिले में सरगावल नामक ग्राम में है, ठीक है, और ये भोगवा नदी के तट पर है। 1955 तथा 1960 के मध्य में आर आर नाव के निर्देशन में खुदाई की गई थी, ठीक है। तो यहाँ से क्या मिला था? यहाँ से मिले थे लोग मनका बनाने के कारखाने, गोदीवाड़ा, धान के साक्ष्य, अन्य गुण के साक्ष्य भी मिले हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो आया हुआ है आपका लोअर द्वितीय की यूपी ट्रिपल एस परीक्षा में आया हुआ है, सिंधु सभ्यता में घोड़े की अस्थियों का अवशेष कहाँ मिला है? ठीक है, तो ये कहाँ मिला था आपका? सुरकोटदा में। कहाँ मिला था? सुरकोटदा में, ठीक है। अब वैदिक सभ्यता से हम कुछ क्वेश्चन ले लेते हैं, ठीक है। क्वेश्चन बारह, उपनयन समारोह से तात्पर्य है। देखिए उपनयन समारोह से तात्पर्य क्या है? बच्चे को पवित्र जनेऊ धारण कराया जाता है, ठीक है, बच्चे को पवित्र जनेऊ धारण कराया जाता है, ठीक है। देखिए इसका अगर आप इसको पढ़ना चाहें तो वीडियो पॉज कर करके या इसकी पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी, ठीक है। आप हमारे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट करके वहाँ से आपको पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। नहीं तो आप इसको पॉज करके पढ़ते चलिए, ठीक है। अगला, सत्यमेव जयते महाकाव्य कहाँ से उद्धत हुआ है? सत्यमेव जयते कहाँ से ले गया आपका? मुंडक कोपनिषद से, ठीक है। सत्यमेव जयते कहाँ से ले गया है? मुंडक कोपनिषद से लिया गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, वेदों के गद्य प्रकरण क्या कहलाते हैं? ठीक है, वेदों के गद्य प्रकरण क्या कहलाते हैं? तो ये कहलाते हैं आपके ब्राह्मण। क्या कहलाते हैं? ब्राह्मण, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका पंद्रहवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा ज्ञान के सिद्धांत पर बल देता है? ठीक है, तो कौन सा ज्ञान के सिद्धांत पर बल देता है आपका? उपनिषद। कौन देता है? उपनिषद, ठीक है। उपनिषद हिंदू धर्म को महत्वपूर्ण श्रुति ग्रंथ है, यह वैदिक भाग्य के अभिन्न अंग है, ठीक है। इसमें परमेश्वर, परमात्मा, ब्रह्मा और आत्मा के स्वभाव संबंध का बहुत ही दार्शनिक और ज्ञानपूर्ण वर्णन किया गया है, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, ऋग्वेद में निम्नलिखित में से किस देवता को महत्व वर्णन है? ठीक है, तो किसका वर्णन है इसमें? इंद्र का सबसे ज्यादा वर्णन, ठीक है, किसका वर्णन है? इंद्र का। देखिए प्राचीन ऋग, कौन सा प्राचीनतम वेद कौन सा है हमारा? ऋग्वेद, ठीक है, जिसमें क्या है? दस मंडल है, एक हजार अट्ठाईस सूक्त है, दस हजार पाँच सौ अच्छे ऋचाएं हैं। और ऋग्वेद को पढ़ने वाले ऋषियों क्या कहते थे? होत्र कहते थे, ठीक है। इसमें जो सर्वाधिक वर्णन है का है? इंद्र का है। इंद्र के लिए 250 और अग्नि के लिए 200 ऋचाओं की रचना की गई है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, सबसे प्राचीनतम वेद कौन सा है? तो आपका ऋग्वेद, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है हमारा, निम्नलिखित में से किस भारतीय पुरातन ग्रंथ में अपराध और अपराधी का जिक्र आता है? ठीक है, तो किसमें आता है आपका? अर्थशास्त्र में भी आता है, मनुस्मृति में भी आता है और न्याय मीमांसा में भी आता है, ठीक है। अर्थशास्त्र, न्याय मीमांसा ग्रंथों में अपराध और अपराधी का जिक्र आता है, ठीक है। अर्थशास्त्र किसके द्वारा लिखी गई? तो ये कौटिल्य के द्वारा, ठीक है। ये किसके द्वारा लिखी गई थी? कौटिल्य के द्वारा, ठीक है। मनुस्मृति जो है वो क्या है? हिंदू धर्म का सबसे प्रधान ग्रंथ है। मनुस्मृति क्या है? हिंदू धर्म का सबसे प्रधान ग्रंथ है, ठीक है। तो आपका क्या हो गया? उपरोक्त सभी, ठीक है। अगला क्वेश्चन, शतपथ ब्राह्मण और तैत्तिरीय ब्राह्मण के ब्राह्मण मूल पाठ थे, तो क्या थे ये? यजुर्वेद के, ठीक है। शतपथ ब्राह्मण और तैत्तिरीय ब्राह्मण का थे? यजुर्वेद के ब्राह्मण थे, ठीक है। देखिए वेद और उनके ब्राह्मण निम्नलिखित, देखिए ऋग्वेद के ऐतरेय ब्राह्मण और केतकीय ब्राह्मण, शुक्ल के यजुर्वेद शतपथ ब्राह्मण, कृष्ण यजुर्वेद के तैत्तिरीय ब्राह्मण, ठीक है। सामवेद के पंचविश ब्राह्मण और जैमिनीय ब्राह्मण, अर्थवेद के गोपथ ब्राह्मण, ठीक है। तो आप इनको देख लीजिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बीस, ऋग्वेद में निहित गायत्री मंत्र किस देवता को समर्पित है? ठीक है, तो ये किसको था? सावित्री को, ठीक है। ये किसको है? सावित्री को है, ठीक है। और ये ऋग्वेद के कौन से मंडल में है? तीसरे मंडल में है, ठीक है। कौन से मंडल में है? तीसरे मंडल। ऋग्वेद में कुल कितने मंडल हैं? तो दस मंडल हैं ऋग्वेद में, ठीक है। कुल कितने मंडल हैं? दस मंडल हैं, ठीक है। तो आपका ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर इक्कीस, सर्वाधिक प्राचीन पुराण कौन सा है? सबसे प्राचीन पुराण कौन सा है आपका? मत्स्य पुराण, ठीक है। पुराणों की संख्या कितनी है? तो आपकी अठारह है, पुराणों की संख्या अठारह है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा उपवेद नहीं है? ठीक है, तो उपवेद कौन सा नहीं है इसमें? धनुर्वेद भी है, आयुर्वेद भी है, शास्त्र शास्त्र भी, योगवेद आपका नहीं है, ठीक है। तो उपवेद ये नहीं है, ठीक है। देखिए उपवेद कौन से वेद माने जाते हैं? उपवेद वे वेद माने जाते हैं। उपवेद की संख्या कितनी है? चार है आपकी, आयुर्वेद, गंधर्ववेद, धनुर्वेद और मतलब शिल्पवेद, ठीक है। स्थापत्य, तो ये आपके उपवेद क्या है? ये उपवेद नहीं है, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, वैदिक देवता इंद्र किसके देवता हैं? देखिए वैदिक देवता इंद्र किसके देवता हैं? तो ये काय के देवता थे आपके? वर्षा व चक्रवात के, ठीक है। किसके थे? वर्षा और चक्रवात के, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। आप अगर इसकी सॉल्यूशन, इसका जो डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है इसको पढ़ना चाहें तो वीडियो पॉज कर करके इसको पढ़ लीजिए, ठीक है। मैं केवल आपको मोस्ट क्वेश्चन ही इसमें आपको रिवीजन करा रहा हूँ, ठीक है। अगला हम पढ़ेंगे महाजनपद काल, ठीक है। अगला है हमारा महाजनपद काल, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 24, राजा बिंबिसार के दरबार में उस प्रसिद्ध चिकित्सक का नाम क्या है जो भगवान बुद्ध के निजी चिकित्सक थे? तो क्या नाम था उसका? जीवक, ठीक है। जीवक जो थे, ठीक है, बिंबिसार हर्यक वंश का संस्थापक था। बिंबिसार कौन था? हर्यक वंश का संस्थापक था, ठीक है। और वो क्या था? बौद्ध धर्म का अनुयायी था। क्या था? बौद्ध धर्म का अनुयायी था, ठीक है। और जिन्हें भगवान बुद्ध की निजी चिकित्सा के रूप में सेवा के लिए भेजा गया था, तो वो कौन था आपका? इसे क्या था? जीवक को भेजा गया था, ठीक है। अजातशत्रु पूर्वी भारत मगध में हर्यक वंश का एक राजा बिंबिसार का पुत्र था। किसका पुत्र था? बिंबिसार का पुत्र था, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं हम जैन धर्म, ठीक है। देखिए जैन धर्म और बौद्ध धर्म, ठीक है, जैन धर्म और बौद्ध धर्म से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। जो जैन धर्म बौद्ध धर्म से पिछले क्वेश्चन आए हुए हैं हम उनको देखते हैं, ठीक है। जैन धर्म का सबसे महत्वपूर्ण मौलिक सिद्धांत क्या है? तो मौलिक सिद्धांत है इसमें अहिंसा। मतलब जैन धर्म के पांच सिद्धांत हैं, ठीक है। कौन कौन से पांच सिद्धांत हैं अगर उनकी बात करें, देखिए पहला होता है अहिंसा, दूसरा होता है सत्य झूठ न बोलना। देखिए पहला अहिंसा, जीव को चोट न पहुंचाना। दूसरा होता है सत्य झूठ न बोलना, ठीक है। अस्त्य चोरी न करना, अपरिग्रह संपत्ति का संचय न करना, ठीक है। और पांचवा होता है ब्रह्मचर्य, किसी स्त्री से संसर्ग की मनाही, ठीक है। तो इसमें क्या हो गया आपका? अहिंसा, ठीक है, पांचवा। अगला क्वेश्चन है आपका, गौतम बुद्ध का ज्ञान किस नदी के तट पर प्राप्त हुआ था? ठीक है, गौतम बुद्ध को जो ज्ञान हुआ था किस नदी के तट पर हुआ था? तो ये हुआ था आपको निरंजना। कहाँ हुआ था? निरंजना, ठीक है। गौतम बुद्ध क्या थे? बौद्ध धर्म के संस्थापक थे। कहाँ के संस्थापक थे ये? बौद्ध धर्म के संस्थापक थे, ठीक है। गौतम बुद्ध क्या थे? बौद्ध धर्म के संस्थापक थे, ठीक है। उन्होंने 29 वर्ष की अवस्था में क्या किया था? गृह त्याग दिया था। कब त्याग दिया था? 29 वर्ष की अवस्था में गृह त्याग दिया था, ठीक है। तो इस घटना को जो कहा गया है, गृह त्याग की घटना को, ये कहा गया था बौद्ध साहित्य में महाभिनिष्क्रमण, ठीक है। क्या कहा गया था? महाभिनिष्क्रमण, ठीक है। उन्हें बोध गया में एक पीपल वृक्ष के नीचे क्या हुआ था? निरंजना नदी के किनारे तट पर बैसाख पूर्णिमा के दिन क्या हुआ था? ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। गौतम बुद्ध ने सारनाथ में अपना पहला उपदेश दिया था, ठीक है। तो कहाँ दिया था उन्होंने? धम्म चक्र प्रवर्तन, ठीक है। पहला उपदेश जो दिया था धम्म चक्र प्रवर्तन मुद्रा में दिया था, ठीक है। गौतम बुद्ध ने सारनाथ में अपना पहला उपदेश धम्म चक्र प्रवर्तन मुद्रा में दिया था, ठीक है। बौद्ध धर्म के प्रवर्तक कौन थे? गौतम बुद्ध का जन्म कौन थे? बौद्ध धर्म के प्रवर्तक गौतम बुद्ध, ठीक है। कौन थे? गौतम बुद्ध। इनका जन्म कब हुआ था? पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में। कहाँ हुआ था? कपिल वस्तु के समीप लुम्बिनी गांव में, ठीक है। इस टाइम कहाँ आए? नेपाल में, ठीक है। उनके पिता का नाम क्या था? शुद्धोधन। कपिल क्या था? शुद्धोधन। उनके पिता के नाम की बात करें तो उनके पिता का नाम था शुद्धोधन, ठीक है। और जो इनके जो इनके पिता थे कपिल वस्तु के शाक्य गण के प्रधान थे, ठीक है। और इनकी माता का नाम था महामाया। इनकी माता का नाम क्या था? महामाया था, ठीक है, जो कोकलिया गणराज्य की कन्या थी, ठीक है। इनके बचपन का नाम क्या था? सिद्धार्थ, ठीक है। इनके बचपन का नाम क्या था? सिद्धार्थ, ठीक है। और इन्होंने क्यों त्याग दिया घर? सांसारिक दुखों से व्यतीत होकर इन्होंने उनतीस वर्ष की अवस्था में घर त्याग दिया था, ठीक है, जिसे बौद्ध धर्म में क्या कहा गया है? महानिष्क्रमण कहा गया है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से किस स्थान पर प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन किया गया था? ठीक है, तो प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन जो किया गया था ये किया गया था आपका राजगीर में, ठीक है। प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन कब किया गया था? चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में राजगीर में किया हुआ था, ठीक है। यह संगीति कहाँ हुई थी? मगध सम्राट अजातशत्रु के काल में हुई थी। किसके काल में हुई थी? अजातशत्रु के काल में हुई थी, ठीक है। इसकी अध्यक्षता महाकश्यप ने करी थी, ठीक है। द्वितीय बौद्ध संगीति कहाँ हुई थी आपकी? वैशाली में, ठीक है। द्वितीय बौद्ध संगीति का अगर बात करें तो ये कहाँ हुई थी? तीन सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में वैशाली में, ठीक है। इसकी अध्यक्षता किसने करी थी? कालाशोक के शासनकाल में। सवाकमी ने की थी कालाशोक के शासनकाल में, ठीक है। तृतीय बौद्ध संगीति कब हुई थी? दो सौ पचास से दो सौ इक्यावन ईस्वी पूर्व, कहाँ? पाटलिपुत्र में। मोगलीपुत्र इसमें अध्यक्षता तथा अशोक के शासनकाल में ये संगीति हुई थी, ठीक है। चतुर्थ बौद्ध संगीति प्रथम शताब्दी में हुई थी, ठीक है। चतुर्थ बौद्ध संगीति कब हुई थी? प्रथम शताब्दी ईस्वी में कुंडलवन कश्मीर में वसुमित्र की अध्यक्षता में कनिष्क के शासनकाल में हुई थी, ठीक है। कौन सी? चतुर्थ बौद्ध संगीति, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, छठी शताब्दी ईसा पूर्व में जैन और बौद्ध ग्रंथों में कितने महाजनपदों का उल्लेख है? तो कितने महाजनपदों का उल्लेख है? देखिए छठी शताब्दी ईसा पूर्व में जैन और बौद्ध ग्रंथों में सोलह महाजनपदों का उल्लेख है, ठीक है। बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय में, जैन ग्रंथ भगवती सूत्र में सोलह महाजनपदों का उल्लेख है। तो कितना हो गया आपका? सोलह महाजनपदों का उल्लेख है, ठीक है।
देखिए भगवान बुद्ध की, अगला क्वेश्चन, भगवान बुद्ध की 200 फीट की ऊंची कांस्य प्रतिमा स्थापित करने का निर्णय लिया गया था, ठीक है। तो ये कब लिया गया था आपका? 2013 में। कब लिया गया था? 2013 में, ठीक है। तो और ये कहाँ पर स्थापित होगी आपकी? कुशीनगर में, ठीक है। ये अब कहाँ पर स्थापित है? कुशीनगर में। उस टाइम के मुख्यमंत्री कौन थे? अखिलेश यादव, ठीक है। ने मैत्रेय परियोजना के तहत, कौन सी? मैत्रेय परियोजना के तहत सबसे ऊंची 200 फीट भगवान बुद्ध की कांस्य प्रतिमा उनके महानिर्वाण स्थल कुशीनगर में स्थापित करने का निर्णय लिया था, ठीक है। इस प्रोजेक्ट को द्वारा पुनर्चलन कब किया गया? 2019 में शुरू किया गया है, ठीक है। निर्णय कब लिया था? दिसंबर 2013 में, ठीक है। उस टाइम के मुख्यमंत्री कौन थे? अखिलेश यादव, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। बुद्ध का महापरिनिर्वाण कहाँ हुआ था? ठीक है, बुद्ध का महापरिनिर्वाण कहाँ हुआ था ये बताया था मैंने आपको, कुशीनगर में। कहाँ हुआ था? कुशीनगर में, ठीक है। और इनके जीवन, देखिए गौतम बुद्ध बौद्ध धर्म के कौन थे? प्रवर्तक थे, ठीक है। बुद्ध बौद्ध धर्म के प्रवर्तक थे। इनके जीवन में घटित स्थल कौन कौन से? देखिए जन्म इनका लुम्बिनी नेपाल पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व में हुआ। गृह त्याग यानी महानिष्क्रमण का हुआ पाँच सौ चौंतीस ईस्वी पूर्व में। ज्ञान प्राप्ति कहाँ हुई? बोध गया में। और मृत्यु कहाँ हुई इनकी? कुशीनगर चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में, ठीक है। किस स्मारक से गौतम बुद्ध ने दुनिया, दुनिया के बौद्ध धर्म के लिए दिव्य ज्ञान प्रचार किया? ठीक है, तो कहाँ से किया था? महाबोधि मंदिर समूह से, ठीक है, महाबोधि मंदिर समूह से, ठीक है। चलिए अगला देख लीजिए, अगला क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध ने, गौतम बुद्ध ने तो सारनाथ में धर्म चक्र प्रवर्तन के सूत्र उपदेश दिया था, ठीक है। गौतम बुद्ध ने के प्रथम उपदेश में धर्म चक्र परिवर्तन कहा गया, ठीक है। गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश पांच ब्राह्मणों को सारनाथ उत्तर प्रदेश वाराणसी में दिया था, ठीक है। सारनाथ में, सारनाथ को ऋषि पत्रम नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। और गौतम बुद्ध के सर्वाधिक उपदेश कहाँ दिए थे? कौशल देश की राजधानी श्रावस्ती में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला जो क्वेश्चन आया हुआ है आपका, ये राज्य मंडी परिषद परीक्षा में आपका आया हुआ है। उस स्थान का नाम बताइए जहां बौद्धों की मान्यता के अनुसार गौतम बुद्ध ने अपनी मृत्यु के बाद परिनिर्वाण प्राप्त किया, ठीक है। तो वो कहां पर किया था? कुशीनगर में, ठीक है। इनकी मृत्यु कब हुई थी? 80 वर्ष की आयु में, ठीक है। बाकी जानकारी इसको मैंने आपको पहले बता दी है, ठीक है, उसकी बताने की आपको आवश्यकता नहीं है, फिर भी आप इसको देख लीजिए, ठीक है, इसकी पूरी जानकारी इसमें दी हुई है, ठीक है। पाली में बौद्ध ग्रंथों को आमतौर पर त्रिपिटक यानी थ्री फोल्ड फास्केट कहा जाता है, ठीक है। इनमें से कौन सा त्रिपाठिक से संबंध से नहीं है, ठीक है, तो कौन सा नहीं है आपका? देखिए बुद्ध ने कोई पुस्तक नहीं लिखी है। पहली बात तो बुद्ध ने कोई पुस्तक नहीं लिखी है। इनके उपदेश मौखिक ही होते थे। बुद्ध की मृत्यु के बाद उनके शिष्यों ने बुद्ध के उपदेशों का संग्रह त्रिपाठिका में किया था। काय में किया था? त्रैपाठिका में। इनकी रचना पाली भाषा में की गई है। त्रैपाठिक में सुत्तिपटक धर्म संबंधी बातों की रचना चर्चा की गई है। अधिपट पिटक दार्शनिक विचारों का संकलन और विनय पटक नीति संबंधों का उल्लेख किया गया है, ठीक है। तो आपका इसमें मतलब इनमें कौन मतलब अधि मत पटक भी है, सुतु पटक भी है और विनय पटक भी है, ठीक है। लेकिन ये इसका कहीं भी कोई जिक्र नहीं है, ठीक है। तो ऑप्शन आपका सी। ये आपका ग्राम विकास अधिकारी में 2018 में क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अगला 36, त्रिपिटक निम्न में किससे संबंधित है? त्रिपिटक के संबंधित है, बौद्धों से संबंधित है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, ज्ञान प्राप्त करने के बाद गौतम बुद्ध को किस नाम से जाने लगा? तो किस नाम से जाने ला, जाने लगा? बुद्ध के नाम से, ठीक है, बुद्ध के नाम से जाना जाने लगा। अगला क्वेश्चन, बोध गया एक महत्वपूर्ण बौद्ध तीर्थ केंद्र क्यों है? ठीक है, तो ये तीर्थ केंद्र क्यों है इसकी बात करें, क्योंकि गौतम बुद्ध ने यहाँ पर ज्ञान प्राप्त किया था। क्या किया था? गौतम बुद्ध ने यहाँ पर ज्ञान प्राप्त किया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? तो बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? सारनाथ में, ठीक है। कहाँ दिया था? सारनाथ में, ठीक है। अगला क्वेश्चन, बौद्धों के लिए उत्तर प्रदेश में स्थित सारनाथ क्यों महत्वपूर्ण है? ठीक है, क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि इन्होंने ज्ञान प्राप्त करने के बाद भगवान बुद्ध ने सारनाथ में अपना पहला उपदेश दिया था, ठीक है। और उसको किस नाम से जाना जाता है? धर्म चक्र प्रवर्तन के नाम से जाना जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, मनुष्य का जीवन सर्वोत्तम ध्येय है केवल जिसका अर्थ है, इसका अर्थ क्या है? इच्छाओं पर विजय प्राप्त करना, ठीक है, इच्छाओं पर विजय प्राप्त करना, ठीक है। चौबीसवें जैन तीर्थंकर या अंतिम जैन तीर्थंकर कौन थे? ठीक है, चौबीसवें तीर्थंकर की बात करें तो ये थे आपके महावीर स्वामी, ठीक है। देखिए महावीर स्वामी जैन धर्म के अंतिम में या चौबीसवें तीर्थंकर थे और महावीर स्वामी से पहले तेईस तीर्थंकर जैन धर्म में हुए हैं, ठीक है। कौन तीन ते, तेईस तीर्थंकर इनसे पहले हुए हैं, ठीक है। महावीर का अर्थ क्या होता है? महावीर का अर्थ होता है अपनी साधना में अतुल्य पराक्रम, ठीक है। तेईसवें तीर्थंकर कौन थे आपके? पार्श्वनाथ, ठीक है। इन्होंने चार महाव्रत महाव्रत बताए थे, सत्य, अहिंसा, अस्तेय तथा अपरिग्रह, ठीक है। महावीर स्वामी ने ब्रह्मचार्य नामक पांचवा महाव्रत इसमें जोड़ा था। किसने? महावीर स्वामी ने, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन, पहले जैन तीर्थंकर कौन थे? तो ये आपके थे पहले ऋषभ, ठीक है। जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर कौन थे? ऋषभदेव। कौन थे? ऋषभदेव, ठीक है। जैन धर्म में कुल कितने तीर्थंकर हुए आपके? चौबीस, ठीक है। जिनमें पहले क्या थे? ऋषभदेव, दूसरे अजितनाथ और बाईसवें जो थे आपके अरिष्टनेमी, तेईसवें पार्श्वनाथ, चौबीसवें महावीर, ठीक है। ऋषभदेव एवं अरिष्टनेमी का उल्लेख ऋग्वेद में है तथा अजितनाथ का उल्लेख यजुर्वेद में मिलता है, ठीक है। इस धर्म के महात्माओं को उपाधि को क्या कही है? तीर्थंकर कहा गया है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, जैन धर्म में तीन रत्न कौन कौन से उन्हें क्या कहा? निर्वाण का मार्ग कहा जाता है। कौन से वो हैं? तो ये हैं आपके सही विश्वास, सही ज्ञान और सही आचरण, ठीक है। देखिए महावीर का जन्म कब हुआ था? स्वामी महावीर की अगर बात करें तो इनका जन्म हुआ था 540 ईस्वी में, ठीक है। कहाँ हुआ था? कुंडा ग्राम वैशाली में हुआ था, ठीक है। महावीर स्वामी ने अपने जो उपदेश दिए हैं वो काय में दिए हैं? प्राकृतिक भाषा में दिए हैं, ठीक है। जैन धर्म में निर्वाण की प्राप्ति के लिए तीरत्न अनुशील आवश्यक थे। कौन कौन से? सम्यक दर्शन मतलब सही विश्वास, सम्यक ज्ञान मतलब सही ज्ञान, सम्यक आचरण, सुख दुख में संभाव आचरण। जैन धर्म में ईश्वर को मानता नहीं है, इसमें क्या है? आत्मा को मानता थी, ठीक है। महावीर क्या थे? पुनर्जन्म एवं कर्मवाद में विश्वास करते थे, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, अगला टॉपिक लेकर के हम मौर्य साम्राज्य, ठीक है। मौर्य साम्राज्य से क्वेश्चन इसमें आए हुए हैं, उससे संबंधित आपको बता देता हूँ, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन वह व्यक्ति है जिनका नाम देवनामप्रिय प्रियदर्शी भी था, ठीक है। तो वो कौन थे अगर उसकी बात करें तो ये थे आपके मौर्य सम्राट अशोक। कौन थे? मौर्य सम्राट अशोक को देवनाप्रियदर्शी भी कहा जाता है, ठीक है। यह बौद्ध धर्म के सबसे प्रतापी राजा थे, ठीक है। उनका शासनकाल कब से कब तक रहा? दो सौ तिहत्तर ईसा पूर्व से दो सौ बत्तीस ईसा पूर्व तक रहा है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, राजा कनिष्क के शासनकाल के दौरान दरबारी चिकित्सक का नाम बताइए। तो उस समय के चिकित्सक कौन थे? चरक, ठीक है। कौन थे? चरक थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, नगर पालिका प्रशासन की एक विस्तृत प्रणाली प्रणाली की स्थापना के लिए निम्नलिखित में से प्रसिद्ध राजा का नाम बताइए, ठीक है। तो वो कौन से आपके थे? चंद्रगुप्त मौर्य, ठीक है। मौर्य काल में नगर पालिका प्रशासन की विस्तृत प्रणाली की स्थापना किसने करी थी? चंद्रगुप्त मौर्य ने, ठीक है। देखिए इसका प्रमुख नागरिक अथवा प्रमुख्य होता था, ठीक है। इसमें क्या होता था? एक सभा होती थी इसमें जिसका प्रमुख कौन सा होता था? नागरिक होता था, मतलब प्रमुख्य होता था, ठीक है। पाटलिपुत्र नगर परिषद की पांच पांच सदस्य वाली छह समितियों का उल्लेख किया गया था, ठीक है। तो ये सारी समितियां इसमें दी हुई हैं, प्रथम समिति, द्वितीय समिति, तृतीय, चतुर्थ, पांचवी, ठीक है। आप इनको पढ़ लीजिए, ठीक है।
तो इसमें सबको दिया हुआ है, आप इसको नोट कर लीजिए, ठीक है। चलिए हम आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पे जो आया हुआ है, ठीक है। कनिष्क के शासनकाल के दौरान निम्नलिखित में से कौन सी बौद्ध संगीति आयोजित की गई थी? ठीक है, तो कौन सी करी गई थी? चौथी बौद्ध संगीति आयोजित करी गई थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन, मौर्यकालीन भारत के विवरण वाली इंडिका के लेखक थे। देखिए कौन थे? मैगस्थनीज, ठीक है। कौन थे? मैगस्थनीज। इंडिका के लेखक कौन थे आपके? मैगस्थनीज, ठीक है। देखिए मैगस्थनीज इंडिया के लेखक थे, ये कब आए थे? ये आए थे मतलब भारत की यात्रा पर आए थे 304 से 299 ईस्वी पूर्व चंद्रगुप्त मौर्य के साम्राज्य में, ठीक है। और फाहियान कब आए थे? ये आए थे 399 से 414 ईस्वी चंद्रगुप्त विक्रमा द्वितीय के इसमें, ठीक है। इनकी रचना कौन सी है? फोक्यू की, ठीक है। हेनसांग कब आए थे? छह सौ उनतीस से 645 ईस्वी में, किसके शासनकाल में? हर्षवर्धन के। इनकी रचना है सी यू की, ठीक है। आगे आता है हमारा क्वेश्चन, चरक संहिता का संबंध किससे है? ठीक है, चरक संहिता का संबंध जो है आपका चिकित्सा से है, ठीक है। और किसने लिखी थी ये? चरक ने, ठीक है। किसकी पुस्तक है ये? चरक, ठीक है, चरक संहिता, ठीक है। इनकी पुस्तक कौन सी है? चरक संहिता, ठीक है। मौर्य अर्थव्यवस्था मुख्य रूप से निर्भर थी, किस चीज पर निर्भर थी? तो मौर्य जो अर्थव्यवस्था थी वो कृषि पर निर्भर थी, काय पर? कृषि अर्थव्यवस्था पर निर्भर थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो इसमें आया हुआ है आपका, अशोक के प्रधान शिलालेखों का सबसे बड़ा शिलालेख कौन सा है? तो अशोक का सबसे बड़ा शिलालेख है तेरहवां शिलालेख, ठीक है, सबसे बड़ा शिलालेख है, ठीक है। तो इसमें किस चीज़ का वर्णन है? आठ वर्ष होने के बाद कलिंग युद्ध का वर्णन इसमें मिलता है, काय में? तेरहवें शिलालेख में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, अशोक के आक्रमण के दौरान कलिंग पूर्वी प्रांत की राजधानी कौन सी थी? ठीक है, तो उसकी राजधानी कौन सी थी? तोसाला, तोसाली कौन सी थी? तोसाली, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, देवप्रिय में किसके नाम किसे दिया गया था? तो किसे दिया गया था आपका ये? अशोक को, ठीक है। किसे दिया गया था? अशोक को, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन है, देखिए अगर हम बात करें तक्षशिला शहर स्थित है, तक्षशिला शहर कहाँ है आपका? सिंधु और झेलम, ठीक है। तक्षशिला शहर सिंधु और झेलम नदी के बीच में स्थित है। तक्षशिला इस टाइम कहाँ है? पाकिस्तान के रावलपिंडी जिले में स्थित है, ठीक है। कहाँ पर है? रावलपिंडी, तक्षशिला पाकिस्तान के जिले में स्थित है, ठीक है।
अगला आता है हमारा तक्षशिला में क्या है, एक विश्वविद्यालय भी है, ठीक है। इसमें क्या है, एक विश्वविद्यालय भी है, ठीक है। सम्राट अशोक का कौन सा शिलालेख कलिंग पर उसके विजय का उल्लेख करता है, ठीक है। तो कौन सा करता है अशोक का? तेरहवां अभिलेख, ठीक है। कौन सा? तेरहवां, ठीक है। सम्राट अशोक द्वारा कितने बनवाए गए थे शिलालेख? चौदह शिलालेख बनवाए गए थे, इसमें तेरहवें में क्या है, सबसे बड़ा माना जाता है, ठीक है। तो इसमें ही क्या है, उसमें उसके कलिंग युद्ध का विवरण दिया हुआ है, ठीक है, और उसकी विजय का उल्लेख मिलता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, अशोक को सिंह चतुर्मुख स्तंभ शीर्ष में स्तंभ पर है, ठीक है। तो ये कहाँ पर आपका? सारनाथ में, ठीक है। अशोक के सारनाथ मतलब अशोक का सिंह चतुर्मुख स्तंभ शीर्ष कहाँ है? सारनाथ में एक स्तंभ पर है, ठीक है। कहाँ पर है? सारनाथ में जो है, ठीक। इसमें क्या है, चार सिंह जो है, चार सिंह पीठ से पीठ सटाए बैठे हैं, ठीक है, जो हमारा इस टाइम भारतीय राष्ट्रीय चिन्ह के रूप में स्वीकार किया गया है, ठीक है, अशोक के चिन्ह को, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है जो आपका ग्राम विकास अधिकारी की परीक्षा में, चंद्रगुप्त मौर्य के प्रसिद्ध राजनीतिक सलाहकार को निम्नलिखित में से सभी नामों से जाना जाता है। इसके अलावा, यानी कि किसके अलावा, उसमें से सभी नामों से जाना जाता है, तो किसके, मतलब समुद्रगुप्त के अलावा उसके सभी नामों से जाना जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, चलिए आगे चलते हैं, जो आया हुआ क्वेश्चन है आपका, अशोक के कौन कौन से शिलालेख में ब्राह्मी लिपि का उपयोग नहीं किया गया, ठीक है। तो कौन से में नहीं किया गया आपका? शाहबाजगढ़ी में इसमें उपयोग नहीं किया गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो आया है आपका, ये आया है कनिष्ठ परीक्षा में, निम्नलिखित में से मौर्य कला का सर्वोत्तम प्रतिमान कौन सा है, ठीक है। तो कौन सा आपका? स्तंभ, ठीक है। मौर्य काल का सर्वोत्तम प्रतिमान क्या है? स्तंभ है। मौर्य कला का विकास भारत में मौर्य साम्राज्य के युग चौथी से दूसरी सदी के ईसा पूर्व सारनाथ और कुशीनगर जैसे धार्मिक स्थानों के रूप में स्वयं सम्राट अशोक ने इसकी संरचना की थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्न में से कौन सा अशोक के साम्राज्याधीन नहीं है, ठीक है। तो कौन सा नहीं था? कामरूप, ठीक है। कर्नाटक की मास्की अभिलेख का दातिया जिले के गुजरात अभिलेख में यह जानकारी हमें प्राप्त होती है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, वृद्ध सांची स्तूप किस काल से संबंधित है, ठीक है। तो ये किस काल से संबंधित है? मौर्य काल से संबंधित है, ठीक है। सांची का स्तूप कहाँ आपका? मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में, ठीक है। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में, ठीक है। योग दर्शन के प्रवर्तक कौन है? तो महर्षि पतंजलि। कौन है? महर्षि पतंजलि, ठीक है।
अगला क्वेश्चन की बात करें, अगला क्वेश्चन आता है हमारा, दी गई जानकारी से राजवंश की पहचान करें, ठीक है। देखिए, दक्षिण में नर्मदा नदी, पुष्यमित्र ने इस वंश की स्थापना की। उनके प्रभु दक्षिण में नर्मदा नदी तक फैले थे और पाटलिपुत्र, अयोध्या और विदिशा के शहर शामिल थे। उन्होंने दो अश्वमेध बलिदान किए। उन्होंने बैक्ट्रियन राजा डेमेट्रियस को भी हराया था, ठीक है। राजवंश का पांचवा राजा भाग भागभद्रता पतंजलि का गौरव ग्रंथ महाभाष्य है, इस समय के दौरान लिखा गया था, ठीक है। तो किस समय के दौरान लिखा गया था ये? शुंग राजवंश के, ठीक है, शुंग राजवंश के इसमें, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, प्राचीन भारत के महान व्याकरणवादी पतंजलि किसके समकालीन थे? ठीक है, तो ये किसके थे? पुष्यमित्र शुंग के समकालीन थे, ठीक है। चलिए इसकी व्याख्या पढ़ना चाहें तो आप वीडियो को रोक के पढ़ सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन हम चलते हैं लेकर के। कनिष्क के प्रथम शासनकाल के दौरान कौन सा प्रसिद्ध आयुर्वेद विद्वान था? ठीक है, तो कौन सा उस टाइम? चरक था, ठीक है। चरक क्या था? एक महर्षि आयुर्वेद विद्वान के रूप में विख्यात था, ठीक है। और ये किसके राजवैद्य थे? कुणाल रा, कुणाल राज्य के राजवैद्य थे। किसके? कुणाल राज्य के राजवैद्य थे। इन्होंने चरक संहिता प्रसिद्ध आयुर्वेद ग्रंथ लिखा है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, कुणाल मूलतः कहाँ के निवासी थे? तो कुणाल कहाँ के थे? चीनी तुर्किस्तान के निवासी थे, ठीक है, चीनी तुर्किस्तान के निवासी थे, ठीक है। ये यूची जाति के थे। कहाँ के थे? यूची जाति के थे, ठीक है। अगला पढ़े हम गुप्त और गुप्तोत्तर साम्राज्य, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, किस शासक के दरबार में बहुत से विद्वानों को नवरत्न के रूप में अलंकृत किया गया था? ठीक है, तो किसे किया गया था? चंद्रगुप्त सेकंड को, ठीक है। किसे किया गया था? चंद्रगुप्त सेकंड को, ठीक है। देखिए चंद्रगुप्त सेकंड 375 से 415 ईस्वी के दरबार में बहुत से विद्वानों में नवरत्न के रूप में अलंकृत किया गया था। नवरत्नों में कौन कौन विद्वान थे आपके? देखिए विद्वान धन्वंतरी, क्षणक, अमर सिंह, शंकु, घटपरकक, कालिदास, बेताल भट्ट, बरूची और बारामीर उज्जैन में विक्रमादित्य के दरबार में थे, ठीक है, जिन्होंने चंद्रगुप्त द्वितीय को विक्रमादित्य की उपाधि धारण कराई थी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है, हर्षवर्धन के शासनकाल के दौरान निम्नलिखित में से कौन सी नई राजधानी जो थानेश्वर से स्थानांतरित हुई थी? ठीक है, तो कौन सी हुई थी वो आपकी? कन्नौज, ठीक है, कौन सी हुई थी? कन्नौज। हर्षवर्धन के प्राचीन भारत, उत्तर भारत का एक सम्राट था जिसने 606 से लेकर 647 तक शासन किया। यह पुष्यमित्र वंश का था, ठीक है। इसने अपने शासनकाल में अपनी राजधानी थानेश्वर से कन्नौज स्थानांतरित करी थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो आया हुआ है आपका, निम्नलिखित में से किसके दरबारी कवि हरिसेन थे? ठीक है, हरिसेन किसके दरबारी कवि थे? चंद्र समुद्रगुप्त के, ठीक है। किसके थे? समुद्रगुप्त के, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, भारतीय इतिहास में धन्वंतरी कौन थे? ठीक है, धन्वंतरी कौन थे आपके? चंद्रगुप्त विक्रमादित्य की सभा को सुशोभित करने वाले प्रसिद्ध चिकित्सक थे। ठीक है, अगला जो आया हुआ है आपका, विक्रम संवत कब से आरंभ हुआ है? ठीक है, तो विक्रम संवत कब से हुआ तो आरंभ हुआ था आपका सत्तावन ईस्वी पूर्व से। ठीक है, विक्रम संवत जो है प्राचीन संवत है। ठीक है, देखिए विक्रम संवत कब से आरंभ हुआ? सत्तावन ईस्वी पूर्व से। किसके, इसके किसने करा था? विक्रमादित्य ने। शक संवत अठहत्तर ईस्वी पूर्व, अठहत्तर ईस्वी कनिष्क में हुआ था। ठीक है, प्रारंभ। तो हिजरी संवत 622 ईस्वी में किसने करा था? मोहम्मद साहब ने। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन जो आया हुआ है, खगोलविद बारहवीं में और कवि कालिदास किसके दरबार में थे? ठीक है, तो ये किसके दरबार में थे? विक्रमादित्य के। ठीक है, किसके दरबार में थे? विक्रमादित्य के। ठीक है, अगला क्वेश्चन जो आया हुआ है, हर्षवर्धन ने फाइव इंडीज को अपने नियंत्रण में लिया था, इनमें से कौन सा फाइव इंडीज था? ठीक है, तो कौन सा था वो आपका? जो पंजाब था, कन्नौज था, बंगाल था, बिहार था और उड़ीसा थे। ठीक है, जिसने हर्षवर्धन ने अपने नियंत्रण में लिया था। ठीक है, देखिए हर्षवर्धन ने कन्नौज को क्या करा था? अपने उड़ीसा, उसने अपने कन्नौज को क्या करा था? अपनी राजधानी बनाया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन जो आया हुआ है, वह स्थल जहां हर्षवर्धन ने बौद्ध महासम्मेलन का आयोजन किया था। ठीक है, तो कहाँ किया था? प्रयाग में। कहाँ किया था? प्रयाग में। ठीक है, अगला क्वेश्चन जो आया है, कन्नौज से पूर्व हर्षवर्धन का शासक कहाँ तक था? तो ये था उसका शासन था, अगर इसकी बात करें, देखिए थानेश्वर था, ऊपर मैंने आपको ही बताया था उसका शासन कहाँ तक था? थानेश्वर तक था। ठीक है, कहाँ तक? थानेश्वर तक था। ठीक है, कहाँ तक था? कन्नौज से पहले थानेश्वर तक था। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन जो आया हुआ है, देखिए हर्षवर्धन जो था हिंदी अं-, अंतिम हिंदू सम्राट था, उसने कश्मीर को छोड़कर समस्त उत्तरी भारत पर राज्य किया था। हर्षवर्धन 606 में थानेश्वर से सिंहासन पर बैठा, बाद में कन्नौज को अपनी राजधानी उसने बनाया था। ठीक है, चलिए गुप्त काल की प्रसिद्ध महिला शासक कौन थी? ठीक है, गुप्त काल की जो महिला प्रसिद्ध शासक थी वो थी प्रभावती गुप्ता। ठीक है, गुप्त काल की प्रसिद्ध महिला शासक प्रभावती गुप्ता थी। ठीक है, तो ये कौन थी? चंद्रगुप्त द्वितीय की जो थी पुत्री थी। ठीक है, ये कौन थी? चंद्रगुप्त द्वितीय की क्या थी? पुत्री थी। ठीक है, चंद्रगुप्त द्वितीय की पुत्री थी। ठीक है, इसका देखिए इन्होंने क्या कहा था? अपने पुत्र प्रवेश द्वितीय को संरक्षक बनाकर शासन को संभाला था। ठीक है, अगला आता है हमारा राजपूत वंश। ठीक है, बारहवीं शताब्दी के आरंभ में जो राजपूत वंश से क्वेश्चन आए हैं उनकी बात करें। ठीक है, किसका शासन था? ठीक है, तो किसका शासन था? तोमर वंश का। किसका शासन था? तोमर वंश का। ठीक है, चलिए, बारहवीं शताब्दी का तोमर वंश का शासक था, ठीक है। जयचंद के विश्वासघात के कारण पृथ्वीराज चौहान की पराजय हुई। कालांतर में जयचंद कहाँ और कब मारा गया? ठीक है, तो कब मारा गया था जयचंद? चंदावर के युद्ध में ग्यारह सौ चौरानवे में, ठीक है। कहाँ मारा गया था? देखिए, चंदावर के युद्ध में ग्यारह सौ चौरानवे, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो आया है, निम्न में से कौन सा वंश भारत के दक्षिण भाग पर शासन नहीं किया? ठीक है, तो कौन से उस पर नहीं किया था? कौन सा वंश? राजपूत, ठीक है, दक्षिण भारत भाग पर शासन नहीं किया, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन जो पाल वंश से आए हुए हैं इसमें, उनको हम देख लेते हैं, ठीक है। पाल साम्राज्य भारत के किस हिस्से से संबंधित है? ठीक है, तो किससे संबंधित है? पूर्वी से, ठीक है। किस हिस्से से? पाल का जो साम्राज्य विस्तार था भारत के पूर्वी हिस्से में था, ठीक है। पाल साम्राज्य मध्यकालीन भारत का एक महत्वपूर्ण राजवंश था जो 750 से 1174 ईस्वी तक चला। इस साम्राज्य की स्थापना किसने करी थी? गोपाल ने, ठीक है। इस वंश की राजधानी क्या थी? मुंगेर। पाल वंश का सबसे महान शासक था धर्मपाल, ठीक है, जिसने विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना करी थी, ठीक है। तो पाल वंश का पहला शासक कौन हो गया आपका? गोपाल, मैंने आपको अभी बताया था, ठीक है। जो इसमें आगे क्वेश्चन आए हैं आपके, दक्षिण भारतीय राजवंश चोल चालुक्य राजवंश से आए हैं इसमें, इससे कौन कौन से क्वेश्चन आए हैं आपके, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन इसमें आया है इस चैप्टर से, निम्नलिखित में से कौन सा शिव मंदिर चोल शासकों को संरक्षण में नहीं बनाया गया था, ठीक है। तो कौन सा नहीं बनाया गया था आपका? गोंडेश्वर मंदिर, ठीक है। नटराज मंदिर भी बनाया गया, ठीक है, पलय मंदिर बनाया गया, ये बनाया गया, लेकिन ये नहीं बनाया, ठीक है। गोंडेश्वर मंदिर निर्माण बारहवीं शताब्दी में हुआ था, ठीक है। ये कब हुआ था? बारहवीं शताब्दी में, ठीक है। ये किसने कराया था? जो थे राजकुमार राजगोविंद ने करवाया था, राजकुमार राजगोविंद ने, ठीक है, राजकुमार राजगोविंद ने करवाया था, ठीक है, जो यादव वंशीय थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है, अगला क्वेश्चन है हमारा, महादेवपुरम के चेर साम्राज्य में बोली जाने वाली संभावित भाषा कौन सी थी, ठीक है। तो ये भाषा कौन सी थी आपकी?